अज शनिवार का दिन है जिस दिन अपन इस दरीद्रता से मिलने के लिए पीपल के पेड़ के नीचे आए हैं हिंदु धर्म में ये दिन पीपल के विरक्ष के लिए पूजनी होगा जो भी शनिवार के दिन पीपल के विरक्ष की पूजन करेगा दूत चड़ाएगा, या मिश्ठान का भोग लगाएगा, लच्छमी और नारेन उसके घर में प्रवेश कर जाएगा, लच्छमी और नारेन उसके घर में प्रवेश कर जाएगा, इसलिए नियम बनाया, कौनसे दिन का शनी बाद, लच्छमी जी बुली नारेन आपने तो एक दिन का वार्व लिख दिया शंकर जी ने साथ वार बना है रविवार सुंबार मंगल बुद्गुरु शुकर और शनी ये शिव जी ने बना है अब एक दिन आपने अपना बना लिया बाकी के दिन अगर कोई इस पीपल के विलक्चे के नीचे आएगा और यहां तो दरीदरता बेठी तो उसका क्या होगा भगवान नरहिन बोले सुन दरीदरता तेर से एक विंती है अगर कोई भी मनश इस पीपल के पेड़ के नीचे अगर साथ दिन में आता है और उसके हाथ में अगर कोई सामगरी होती है तो तू उसके घर में परविष नहीं करेगी निया में पीपल के बरक्ष का या तो पानी का लोटा ले कर जाओ कुणकू का चोपड़ा ले कर जाओ शक्कर ले कर जाओ या पेड के नीचे चीटी को डालने के लिए आता ले जाओ पर खाली हाथ पीपल के ब्रक्ष के नीचे कभी मत जाओ कभी नहीं जाओ खाली हाथ जाओ गे तो दरीदता तुमारे गर में प्रवेश करेगी दरीदता उटकर खड़ी होकर बोली नाराइन तुमने अपनी मनमानी करी है एक दिन मुझे भी मेरा चाहिए घगवान ने का बोल कुणसा दिन चाहिए दरीदता कहती है रविवार के दिन इस पीपल के ब्रक्ष के नीचे मैं दिन भर नप्त करूँ इसमें रहूं और जो यहाँ आए रविवार को मैं उसके घर में प्रवेश करूँ घगवान ने खा ठीक है दरीदता रविवार का दिन एक ऐसा दिन रहेगा जिस दिन तु इस पीपल के व्रक्ष के नीचे नप्त करेगी और जो आएगा इस पीपल के व्रक्ष के नीचे तो उसके साथ प्रविश्च करेगी मैंने तुझे बर दिया इसलिए हमारे यहां केवल पीपल का ब्रक्षगर दिवाल में भी लग जाता है ना किसी की फेक्ति की दिवाल में किसी की घर की दिवाल में पीपल का ब्रक्षगर लग जाता है पीपल का पोधा लग जाता है उसको कित्ता भी तोड़ लो वो वापिस लग जाएगा फिर तोड़ोगे फिर लग जाएगा अगर पीपल के पोधे को तोड़ना है तो केवल रविवार का दिन एक निब्बू, एक मिर्ची और बमूल का कांठा ये तीन चीजे रखने के बाद में आदे घंटे बाद रविवार के दिन पीपल के पेड़ को खाड़ कर फेड़ो दूसरी बार कभी पीपल दिवान में लगता ही नहीं कभी नहीं लग स्ना केवल एक रविवार का केवल एक संटे गर में दिवानों पर अगर पीपल लग भी घया है इसलिए पीपल के व्रक्ष को वो खानने का अगर घर में पीपल लगा हुआ है या पीपल का पोधा हमारे घर में लगा गया उसको उतारना निकालना लगाना तो पीपल के व्रक्ष को अगर निकालना जाता है तो रविवार के दिन और अगर पीपल के व्रक्ष को कहीं लगा नहीं जाता क्योंकि शनिवार के दिन पीपल की व्रक्ष के निचे लच्छमी रहती है हम अपने हातों से कर पीपल का व्रक्ष किसी दूसरी जगा पर शनिवार को रोपित करते हैं तो हमारे घर की लच्छमी अपने घर से छिंड होकर चली जाती है इसलिए शनिवार के दिन तर्वासाजी बोले जिसके यहां रातरी में बरतन जूटे पढ़े रहते हूं, उसके घर में इस धरीदरता को लेकर तुम प्रवेश कर जाना, जिसके यहां रातरी में बरतन जूटे पढ़े हूं, वहां लेकर प्रवेश कर जाओ, दूसरी जगा, दुर्वासाजी बोले, जोर इस्त्री घर में दोपाहर के समय पर सो रही हो, उसके घर में इसको लेकर प्रवेश कर जाई हूं, जो इस्त्री दोपाहर के समय में घर पर सो रही हो, इस दरिद्रता को लेकर प्रवेश कर जाई है, तीसरा, जिसके यहां पर धर्वाजे पर काटे वाले पोधे लगे हो, उस घर में इस दरिद्रता को लेकर प्रवेश कर जाई है, कितनी सुन्दर बात कहिए दाता और विधाता कौन-कौन दाता और विधाता लक्षमी और दरिदता के सगे भाई है कौन-कौन दाता और विधाता दाता को फिटकरी विधाता को नमक अपनिये ये दोनों हमेशा लक्षमी को और दरिदता को दोनों को समझाते थेते दोनों में प्रेम बढ़ाते थे आज भी हिंदू धर्म की रीति तो ऑया तो ठीक है जिसके यहाँ पर भी अगर थोड़ी सी भी परेशानी होती है थोड़ा कर यह नमक को पानी में डाल देते हैं और घर में पोच्छा लगा देते हैं आप लोगों नाचकल फेस्बुक पढ़ा होगा वाटसप पढ़ा होगा तो क्यों लिखा उसमां उसका काननी के वलेता है कि दाता रुविधाता के प्रियता है माता घ्याति के जो चार बच्चे हुए इसमें जो दो लड़के हैं विदाता उसकी प्रियता है उसकी पून नहीं श्रीश्वाय नमस्तु महापुरान कती है अगर एक दिन श्रीव महापुरान की कता केती है शनीवार के दिन अगर शिब की अरादना करी जाए शनिवार के दिन अगर संकर को जल चड़ाया जाए तो जिंदकी में व्यक्ति की कभी अकाल म्रत्यू नहीं होती कि बेसाक महीने में पवित्र व्रक्ष के जड़ में एक लोटा जल समर्पित कर देने पर और वहां की जो रज है उसको मस्तक पर चड़ा लेने पर 84 लाख योनियों से मुक्ति मिल जाती है 84 लाख योनियों से आप में से कितनी माताई या कितने भाई लोग बेठे हैं जो शंकर जी के मंदिर पर जाते हैं और मंदिर पर जब जाते हैं वापिस जब लोट कर आते हैं तो मंदिर की चोखट का इस परश करकर अपने मस्तिश्क पर उस रज को लगाते हैं आप में से कितने लोग हैं हैं बहुत सारे ठीक है अब जितने लोगों ने हाथ उठाया और नियम से अगर शंकर मंदिर की दरवाजे की चोखट पर भगवान शंकर को जल चड़ाने के बाद अपलोड करा रहे हैं और उनकी चोखट पर आपने हाथ थेर कर अपने मस्तिश्पर उस रज को लगाया है वो धीरे धीरे अपने भाग्य की और देखते हैं अपने इतनी तारिक से मंदिर जाना चलो कर रहा है तो इतनी तारिक तक मुझे यह फल की अनुभूति जनिवार के दिन जो पीपल के ब्रक्ष में सरसों के तेल का दीप लगाता है उसको शनी कभी परिशान नहीं करता एक बात हमेंसा ध्यान रखिएगा मान लो अच्छे काम करते करते उल्टे हो रहे होते हैं केसी के साथ में वेप्रित परिस्थित ही आ जाती है अच्छा करने जाओ बुरा हो जाता है अच्छा कर्म करने जाओ बुरा हो जाता है तो फीम कबष की जो छाल धिखेंगे भ॥ीम पिकल के फिल्द जो छाल लगियद ऑस उस चंदन में कराकर अभिशेक कराकर फूजन कराकर पूजन करने के बाद में पिपलेश्वर महादेव का नाम लेकर उनसे महादेव का नाम लेकर वो जो घिसी हुई च्छाल होती है तो च्छाल का तिलक भगवान शंकर को लगा लो और उसी था थोड़ा सा भागत्ने कंथपत मस्तथ पर लगाना प्रारम कर दो धीरे धीरे जो विप्रित दशा है वो सुधरना प्रारंब हो जाती है पर नाम यादटना प्रिपलेश्वर अच्छनीवाद